नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में प्राइवेट स्कूलों की तर्ज पर सरकारी स्कूलों में क्वालिटी एजुकेशन देने की तैयारी। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के दिशा निर्देश पर सरकारी स्कूल के बच्चों को निजी स्कूलों की तर्ज पर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके लिए आदर्श विद्यालय कार्यक्रम में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर की शिक्षा पर जोर दिया जा रहा है। सरकार ने इन स्कूलों के शिक्षकों को चेंज मेकर के रूप में प्रस्तुत करने की दिशा में कदम बढ़ाया है। इसके लिए मॉडल स्कूल में पढ़ाने वाले प्रधानाध्यापकों और शिक्षकों को अजीम प्रेमजी फाउंडेशन भी प्रशिक्षण दे रहा है। बता दें, प्रशिक्षण कार्यक्रम के प्रथम चरण में विशेष तौर पर अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान और हिंदी विषय पर ध्यान दिया जा रहा है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को आदर्श विद्यालय के स्कूल हेडमास्टर, डाइट फैकल्टी, विषय विशिष्ट मास्टर ट्रेनर्स एवं प्रमुख हितधारकों के क्षमता वृद्धि कार्यक्रम की अवधारणा और संचालन के लिए अजीम प्रेमजी फाउंडेशन सहयोग कर रहा है। आपको बता दें कि मॉडल स्कूल के प्रधानाध्यापकों और शिक्षकों को आईआईएम जैसे संस्थान भी प्रशिक्षण प्रदान कर रहे हैं। Jharkhand का पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क तैयार, तीन हजार लोगों को मिलेगा रोजगार। 15 नवंबर 2022 को Jharkhand 22 साल का हो जाएगा। इस 22 साल में राज्य ने कई प्रगति की है। इसी कड़ी में राज्य का पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क राज्यवासियों को जल्द मिलने वाला है। इससे मल्टीनेशनल कंपनियां यहां आएगी, इससे लोगों को रोजगार मिलेगा। इसके अलावा राज्य में चार अन्य सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का निर्माण हो रहा है। इसके साथ ही राज्य में कुल पाँच सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क बन रहे हैं। वहीं डाटा सेंटर से देश विदेश स्थित क्लाइंट को सेवाएं भी मिलेंगी। बता दें, छह माह में इन परियोजना के शुरू होने के बाद यहां लगभग तीन हजार लोगों को प्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा। इतना ही नहीं, यहां स्टार्टअप इकोसिस्टम विकसित किया जाएगा, जिसका लाभ पूरे कोल्हान को मिलेगा। छठ पूजा शुक्रवार से शुरू, 30-31 अक्टूबर को अर्घ। Jharkhand ही नहीं पूरे देश इस समय छठ महापर्व के रंग में रंग चुका है। बता दें, बिहार, Jharkhand और उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में इसका रंग कुछ ज़्यादा ही चटक नजर आ रहा है। दिल्ली और मुंबई भी पीछे नहीं है। बता दें, Jharkhand और बिहार में सभी छोटे बड़े तालाबों, नदी घाटों की साफ सफाई हो चुकी है। हर नदी, तालाब, घाट इस समय रोशनी से जगमग नजर आ रहा है। कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाया जाने वाला यह महापर्व इस वर्ष शुक्रवार से शुरू हो रहा है। चार दिवसीय यह पर्व नहाय खाय से प्रारंभ होता है। इस वर्ष नहाय खाय 28 अक्टूबर 2022 को है। जिस घरों में छठ मनाया जाएगा वहां छठ व्रती महिलाएं पुरुष नदी तालाबों में स्नान करेंगे।
Jharkhand के युवाओं को स्टार्टअप के लिए पाँच लाख की मदद। पैसे के अभाव में स्टार्टअप शुरू नहीं कर पाने वाले युवाओं के लिए बहुत बड़ी खबर है। बता दें, Jharkhand की राजधानी Ranchi में Jharkhand यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी ने इंक्यूबेशन सेंटर की शुरुआत की है। इसके जरिए आर्थिक रूप से कमजोर प्रतिभाओं को स्टार्टअप के माध्यम से सशक्त बनाया जाएगा। इस सेंटर को डेवलप करने के लिए सीसीएल Ranchi ने छियासी लाख रुपए की मदद की है। यही नहीं, जिंदल ग्रुप ने भी इस दिशा में अपनी दिलचस्पी दिखाई है। यहाँ युवाओं को एक छत के नीचे प्रशिक्षण दिया जाएगा। इतना ही नहीं, उन्हें पाँच लाख रुपए तक की मदद भी दी जाएगी। बीएचयू की तर्ज पर इसकी कार्ययोजना बनाई गई है। वहाँ के फैकल्टी का भी सहयोग लिया जाएगा। झामुमो को आरटीआई से नहीं मिलेगी चुनाव आयोग के मंतव्य की जानकारी। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सदस्यता को लेकर भारत निर्वाचन आयोग द्वारा Jharkhand के राज्यपाल को भेजे गए मंतव्य का खुलासा होना आसान नहीं है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा राज्यपाल रमेश बैस से आयोग के पत्र मांगे जाने के बाद भी नहीं मिलने पर सत्तासीन पार्टी झामुमो ने सूचना अधिकार अधिनियम के तहत इसकी जानकारी राजभवन सचिवालय से मांगी है। लेकिन अब यह तय हो गया है कि इस कानून के तहत भी झामुमो को यह जानकारी नहीं मिल पाएगी। दरअसल बोकारो के कसमार निवासी Hemant कुमार महतो ने भी सूचना के अधिकार के तहत निर्वाचन आयोग से खनन लीज मामले में सूचना मांगी थी। लातेहार में पाँच लाख का इनामी सब जोनल कमांडर बिराज गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने नक्सल संगठन टीएसपीसी का सब जोनल कमांडर बिराज गांझू उर्फ राकेश जी समेत तीन नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। नक्सली बिराज गांझू पर पाँच लाख रुपए का इनाम है। पुलिस ने बिराज के पास से ए के सैंतालीस समेत कई गोली बरामद किया है। गिरफ्तार अन्य नक्सलियों में मनिका के एरिया कमांडर नथुनी सिंह उर्फ नथुनी जी उर्फ छोटू मनिका तथा बालूमाथ के विजय भूया शामिल हैं। इस बात की जानकारी एसपी अंजनी अंजन ने गुरुवार को पत्रकारों को दी है। मुख्यमंत्री ननिहाल कहा, बंद लिफाफे को बंद ही रहने दे। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को सोहराई पर्व मनाने सरायकेला खरसावां जिला के चांडिला प्रखंड अंतर्गत धातकीडीह स्थित अपने ननिहाल पहुंचे हैं। दोपहर करीब एक बजकर तैंतालीस मिनट पर सीएम हेमंत सोरेन अपने पिता गुरुजी शिबू सोरेन के साथ हेलीकॉप्टर से पहुंचे। हेलीकॉप्टर से उतरने के बाद सीएम को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। उसके बाद आदिवासी रीति रिवाज से सीएम एवं गुरुजी का पैर धुलाया गया। फिर हेलीपैड स्थल से गांव पहुंचने पर ननिहाल की महिलाओं ने परंपरा रीति रिवाज से स्वागत करते हुए घर के अंदर प्रवेश कराया। बता दें, चांडिला स्थित धातकीडीह अपने ननिहाल पहुंचे सीएम हेमंत सोरेन ने बंद लिफाफे को लेकर राज्य की राजनीति पर उन्होंने कहा कि लिफाफा को बंद ही रहने दे, जब खुलेगा तब देखा जाएगा। वैसे झामुमो हर संघर्ष को तैयार है। उन्होंने कहा है कि जब राज्य की जनता उनके साथ है तो किसी भी लिफाफे की चिंता करने की जरूरत नहीं है। इस दौरान उन्होंने सोहराई और महापर्व छठ धूमधाम से मनाने की अपील लोगों से की है।
पलामू मेडिकल कॉलेज व हॉस्पिटल देख भड़के अपर मुख्य सचिव। Jharkhand के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने गुरुवार को पलामू जिले के मेदिनीनगर के पोखराहा खुर्द स्थित मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज व शहर में स्थित मेदिनी राय मेडिकल हॉस्पिटल का निरीक्षण किया। जब अपर मुख्य सचिव मेडिकल कॉलेज पहुंचे तो उस समय प्रशासनिक कार्यालय में ताला बंद था। करीब 10 मिनट के बाद ताला खुला, तब भवन में गंदगी देख वे भड़क गए। उन्होंने कहा कि जब मेडिकल कॉलेज में ही इतनी गंदगी है तो अन्य अस्पतालों व स्वास्थ्य केंद्रों की क्या स्थिति होगी। उन्होंने बताया कि सफाई की जिम्मेदारी आउटसोर्सिंग कर्मियों के भरोसे है। उन्होंने कहा है कि आउटसोर्सिंग अपने आप में बड़ा घोटाला है। 1932 खतियान से सहमत नहीं है डॉक्टर रामेश्वर उरांव। 1932 का खतियान नहीं, Jharkhand में जमीन स्थानीयता का आधार होना चाहिए। हेमंत सोरेन सरकार के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने यह बड़ा बयान दिया है। बता दें, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और अनुसूचित जनजाति आयोग के चेयरमैन रह चुके डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने पूछा है कि क्या संविधान ऐसा कहता है। उन्होंने कहा, मेरा मानना है कि स्थानीय नीति होनी चाहिए। Jharkhand बिहार से अलग होकर राज्य बना, हमने भी बिहार में ज़मीन खरीदी थी, उसे बेच दिया। अगर मैंने अपनी ज़मीन नहीं बेची होती तो मैं भी बिहारी होता, मुझे भी लोग बाहरी कहते, अच्छा लगता क्या। Jharkhand में कोरोना को लेकर बरती जा रही कोताही। कोरोना का नया वेरिएंट खतरे का इशारा कर रहा है कि कोरोना अब तक जड़ से खत्म नहीं हुआ है। बता दें, महाराष्ट्र में कोरोना वायरस के नए सब वेरिएंट की पुष्टि होने के बाद कर्नाटक सहित कई राज्यों में एक बार फिर से एडवाइजरी जारी कर दी गई है। लेकिन Jharkhand में कोरोना को लेकर कहीं भी अलर्ट नजर नहीं आ रहा। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि Jharkhand में कोरोना के संदिग्ध मरीज की जाँच की संख्या काफ़ी कम हो गई है। वहीं अभी भी लाखों की संख्या में ऐसे लोग हैं जिन्होंने कोरोना से बचाव का वैक्सीन नहीं लिया है। छठ महापर्व पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम, तैनात रहेंगे गोताखोर। गुरुवार को Ranchi एसएसपी किशोर कौशल अपनी पूरी टीम के साथ खुद छठ घाटों की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा करने निकले थे। इस दौरान एसएसपी ने अपने अधीनस्थ पुलिस अफसरों को सभी तरह के निर्देश दिए हैं। दूसरी ओर जिला प्रशासन की तरफ से एक ज्वाइंट ऑर्डर भी जारी किया गया है। ज्वाइंट ऑर्डर के मुताबिक रविवार की दोपहर दो बजे से छठ घाट पर सुरक्षा बलों की तैनाती कर दी जाएगी। वहीं सोमवार को सुबह के अर्घ के लिए सुबह के दो बजे से पुलिसकर्मियों की तैनाती रहेगी। Ranchi के खतरनाक घाटों को चिन्हित कर लिया गया है। खतरनाक घाटों पर एनडीआरएफ की टीम तैनात रहेंगी। साथ ही ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मी भी अलर्ट रहेंगे। बता दें, Ranchi के धुरवा, कांके डैम, बड़ा तालाब में एनडीआरएफ के द्वारा गोताखोरों की तैनाती कर दी गई है।
गुमला नगर परिषद चुनाव की तैयारी में जुटा जिला प्रशासन। गुमला नगर परिषद चुनाव की सुबुगाहट शुरू हो गई है। संभावना है कि नवंबर माह में चुनाव की अधिसूचना जारी हो जाएगी। चुनाव को निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण संपन्न कराने के लिए जिला प्रशासन अपनी तैयारी में लग गया है। जिला प्रशासन के साथ ही चुनाव में उम्मीदवारों की आस लगाए उम्मीदवार भी तैयारी में लगे हुए हैं। आपको बता दें कि गुमला नगर परिषद अंतर्गत कुल 22 वार्ड हैं। सभी 22 वार्डों के लिए एक एक वार्ड पार्षद का चुनाव किया जाना है। इसके साथ ही अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद के लिए भी चुनाव होगा। बाबूलाल मरांडी के पुत्र की हत्या में शामिल नक्सली महेंद्र को जेल। Jharkhand के पहले सीएम बाबूलाल मरांडी के पुत्र अनूप मरांडी की हत्या से जुड़े चिलखारी नरसंहार को अंजाम देने में शामिल नक्सली महेंद्र वर्णवाल उर्फ महेंद्र मोदी को गिरिडीह पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने पूछताछ के बाद उसे जेल भेज दिया है। आपको बता दें कि 2007 में 26 अक्टूबर की रात पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी के पुत्र अनूप मरांडी समेत 19 लोगों की हत्या कर दी गई थी। इस घटना को जमुई और गिरिडीह के जोनल कमांडर चिराग के दस्ते ने अपने 50 साथियों के साथ मिलकर अंजाम दिया था। इसमें नक्सली महेंद्र वर्णवाल भी शामिल था। dumka भागलपुर रोड पर आग का गोला बना एलपीजी टैंकर। दुर्घटना के बाद dumka भागलपुर मुख्य मार्ग पर अफरा तफरी मच गई है। कई लोग झुलस गए हैं, एक शव भी बरामद हुआ है। इस दुर्घटना की वजह से इलाके की बिजली की सप्लाई ठप हो गई है। यहां तक कि गोड्डा जाने वाली ट्रेन को भी रोक दिया गया है। जब तक आग नहीं बुझी, बंगाल और बिहार को जोड़ने वाली dumka भागलपुर मुख्य मार्ग पर आवागमन घंटों बाधित रहा। दुर्घटना dumka जिला के हंसडीह थाना क्षेत्र के कुमार हाट के पास हुई है। दुर्घटना के बाद एलपीजी टैंकर के परछक्के उड़ गए। कई किलोमीटर दूर तक आग के शोले और धुआं का गुब्बारा देखा गया। कई लोगों के झुलसने की भी खबर है। जामताड़ा में पिकअप वैन से हो रही पशुओं की तस्करी। जामताड़ा जिले के करमाटांड़ थाना क्षेत्र के चितरा जामताड़ा सड़क के दुलदुलाई मोड़ के समीप गुरुवार सुबह पशुओं को ले जा रही पिकअप वैन को ग्रामीणों ने पकड़कर थाने को सौंप दिया है। बता दें, ड्राइवर शाहबाज अंसारी बंगाल का है। करमाटांड़ पुलिस के मौके पर देर से पहुंचने के खिलाफ ग्रामीणों ने करीब डेढ़ घंटे तक सड़क भी जाम रखा। इसके बाद करमाटांड़ थाना की पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लोगों को समझाया बुझाया और जाम हटाया। थाना प्रभारी नागेश्वर शाह ने कहा है कि पिकअप वैन मालिक एवं चालक पर प्राथमिकी दर्ज की जा रही है। चालक को हिरासत में लिया गया है। कागजी प्रक्रिया पूरी करने के बाद चालक को जेल भेजा जाएगा। रामगढ़ के दुलमी क्षेत्र में 20 हाथियों का झुंड। रामगढ़ जिला अंतर्गत दुलमी प्रखंड क्षेत्र के कई गांवों में गुरुवार को 20 हाथियों का झुंड पहुंच गया, जिससे आसपास गांव के लोगों में दहशत कायम हो गया है। बताया गया है कि पिछले दो दिनों से हाथियों का झुंड गोला वन क्षेत्र में विचरण कर रहा है, लेकिन गुरुवार को एकाएक ये सभी हाथी दुलमी प्रखंड के एक सिकनी, होहद, होनहे आदि गांव पहुंच गए। इस दौरान हाथियों ने जमकर उत्पात मचाया और खेतों में लगे धान की फसल को रौंद दिया और खा भी गए हैं। बालू से Jharkhand सरकार को करोड़ों के राजस्व का नुकसान। राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने 15 जून से 15 अक्टूबर तक नदियों से बालू उठाव पर रोक लगा रखी थी। यह समय सीमा समाप्त होते ही नदियों से बालू का खनन और उठाव शुरू हो गया है। इसे लेकर Jharkhand और बिहार में अलग अलग तस्वीरें देखने को मिल रही है। एक तरफ बालू से बिहार सरकार अपना खजाना भर रही है तो वहीं दूसरी तरफ Jharkhand सरकार को करोड़ों अरबों के राजस्व का नुकसान हो रहा है। हालांकि खान एवं भूतत्व विभाग के पास बचाव के अपने तर्क हैं। बालू घाटों की नीलामी न होने के लिए जिला सर्वे रिपोर्ट न होने को जिम्मेवार ठहराया जा रहा है। बता दें, Jharkhand के पलामू जिले से बिहार और औरंगाबाद जिले की सीमा लगती है। औरंगाबाद में सोन नदी के घाटों से बालू उठाव के लिए नीलामी की प्रक्रिया जारी है। 20 अक्टूबर को वारुण के गोठौली एवं दाऊदनगर के नान्हू बिघो दो घाटों की नीलामी बावन करोड़ रुपए में हुई है। पर्व त्योहार के माध्यम से बनी रहती है सामाजिक समरसता। मुख्यमंत्री सरायकेला खरसावां जिला के चांडिला के धातकीडीह स्थित ननिहाल में सोहराई पर्व मनाने के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि पर्व त्योहार के माध्यम से सामाजिक समरसता बनी रहती है। इसके माध्यम से परिवार में एकता बनी रहती है। सभ्यता व संस्कृति ही हमारी पहचान है। उन्होंने कहा कि सोहराई के दिन संताल समाज के घरों में मेहमानों का जुटान होता है। लोग आपस में एक साथ मिलकर पर्व का आनंद उठाते हैं, सुख दुख भी बिताते रहते हैं। मुख्यमंत्री ने धातकीडीह में पूरे परिवार के साथ सोहराई पर्व मनाया। इस दौरान उन्होंने जहां मामा घर का गुड़ पीठा का लुत्फ उठाया, वहीं अपनी परंपरा का निर्वहन भी किया है। छठ पर ट्रेनों में भीड़, रांची स्टेशन पर 35 आरपीएफ जवान तैनात। छठ को लेकर ट्रेनों में यात्रियों की भीड़ बढ़ गई है। विशेषकर बिहार पटना होकर जाने वाली ट्रेनों में भीड़ ज़्यादा है। यात्रियों की भीड़ को संतुलित करने और आरक्षित श्रेणी की बोगियों में प्रतीक्षा सूची लंबी होने के कारण यात्रियों की सुविधा के लिए रांची रेल मंडल से होकर कई स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है। वहीं छठ को लेकर रेलवे सुरक्षा बलों व परिचालन वाणिज्य से जुड़े रेल कर्मियों की छुट्टी को भी संतुलित करने का प्रयास किया गया है। रांची स्टेशन पर सुरक्षा के मद्देनजर 35 अतिरिक्त आरपीएफ कर्मचारियों को तैनात किया गया। यात्रियों की अधिकतर भीड़ दोपहर दो से लेकर रात ग्यारह बजे के बीच हो रही है। आदिवासी विचार सम्मेलन में पांच सूत्री प्रस्ताव पारित। आदिवासी बचाव विचार सम्मेलन का आयोजन गुरुवार को धुमकुड़िया सभागार करमटोली में हुआ। सम्मेलन में बारह आदिवासी महिलाओं को समाज सेवा में सक्रियता के लिए सम्मानित भी किया गया।
इसमें पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव भी शामिल हैं। सम्मेलन में पाँच सूत्री प्रस्ताव पारित किया गया। इसमें आदिवासियों की भाषा, भाषा, जाति, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, संवैधानिक अधिकारों को बचाने के लिए सामाजिक राजनीतिक एजेंडा के रूप में बोलने, कुर्मी को एसटी सूची में शामिल करने के लिए हस्ताक्षर करने वाले आदिवासी नेताओं पार्टियों का 30 अक्टूबर को पाँच प्रदेशों में पुतला दहन करने, सभी सरकारी नौकरियों में नब्बे फीसदी ग्रामीण और दस फीसदी शहरी क्षेत्र में आवंटित कर प्रखंडवार कोटा बनाने, सरना धर्म कोड की मांग को लेकर आंदोलनरत संगठनों के बीच समन्वय बनाने व आदिवासी महिलाओं को पचास फीसदी आरक्षण शामिल है। कार्यक्रम की अध्यक्षता आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय संयोजक सालखान मुर्मू ने किया है। Jharkhand चैम्बर दिसंबर में सिंहभूम चैम्बर के साथ करेगा बैठक। Jharkhand चैम्बर ने गुरुवार को सिंहभूम चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पदाधिकारियों के साथ बैठक की है। इस दौरान दिसंबर में Jharkhand चैम्बर और सिंहभूम चैम्बर ऑफ कॉमर्स के संयुक्त बैठक का निर्णय लिया गया। यह बैठक जमशेदपुर में होगी। मौके पर चैम्बर अध्यक्ष किशोर मंत्री, उपाध्यक्ष आदित्य मल्होत्रा, महासचिव डॉक्टर अभिषेक रामाधीन मौजूद थे। भारतीय रुपए पर लक्ष्मी गणेश जी की तस्वीर को लेकर Jharkhand में बवाल। आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भारतीय अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए रुपए पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की तस्वीर के साथ साथ लक्ष्मी गणेश जी की तस्वीर छापने की सलाह पीएम मोदी को दी है। केजरीवाल की सलाह पर पीएम मोदी का रुख क्या होगा, यह तो भविष्य की बात है, लेकिन इस मुद्दे पर Jharkhand की सत्ताधारी यूपीए महागठबंधन की दो बड़ी पार्टियों Jharkhand कांग्रेस और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विरोधाभासी बयान सामने आ गए हैं। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने अरविंद केजरीवाल के बयान को सही बताते हुए कहा है कि अगर मां लक्ष्मी और गणेश जी की तस्वीर छापने से भारतीय अर्थव्यवस्था में सुधार हो सकता है तो इसमें परेशानी क्या है। राज्यपाल के बयान पर झामुमो ने कहा होगा उलगुलान। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस के एक बयान ने राज्य में राजनीतिक पारा को फिर से गर्म कर दिया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने नाम लिए बगैर राज्यपाल और केंद्र की भाजपा सरकार को खुली चुनौती दे दी है कि वह राज्य में एटम बम फोड़ कर दिखाए। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता और केंद्रीय समिति सदस्य मनोज पांडे ने छत्तीसगढ़ में Jharkhand के राज्यपाल के बयान पर कहा है कि वह किसके हुक्म का इंतजार कर रहे हैं, एटम बम फोड़ कर दिखाएँ। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा है कि यह Jharkhand की धरती है और अगर यहाँ एक जनप्रिय आदिवासी के मुख्यमंत्री बेटे के साथ कुछ भी अन्याय हुआ तो उलगुलान होगा। हजारीबाग में अवैध बालू का कारोबार जारी। हजारीबाग जिला के केरेडारी थाना क्षेत्र में अवैध बालू का कारोबार धड़ेल से जारी है। केरेडारी और टंडवा सीमा क्षेत्र के बड़की नदी से बालू माफिया बिना रोक टोक के दिन रात ट्रैक्टर और हाईवे से बालू की ढुलाई कर रहे हैं। यहां तक कि बालू तस्करी के लिए बुकरू मोड़ के समीप बालू का स्टॉक यार्ड भी बनाया गया है।
पैंसठ हजार पारा शिक्षकों को बड़ी खुशखबरी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अगुवाई वाली Jharkhand सरकार ने पैंसठ हजार पारा शिक्षकों को बड़ी खुशखबरी देने जा रही है। किसी भी पारा शिक्षक के सेवा अवधि के दौरान मृत्यु होने पर उसके आश्रित को उसकी योग्यता के अनुसार अनुकंपा पर नौकरी मिलेगी। यह नौकरी समग्र शिक्षा अभियान के विभिन्न पदों पर ही अनुबंध पर हो सकेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.